तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि यूपी जेल बॉर्डर एवं फायरमैन का रिजल्ट अभी हाल ही में जारी किया गया है, जिसमें 17,608 अभ्यर्थियों को पास किया गया है। तो अगर अभी तक आपका इसमें सिलेक्शन नहीं हुआ है तो आ चुकी है आपके लिए एक बड़ी खबर, क्या इन अभ्यर्थियों की आएगी दूसरी लिस्ट? तो दूसरी लिस्ट से जुड़ी हुई कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं TALK WITH RAVI YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि अगर आपने भी यूपी जेल वार्डर या फिर फायरमैन में एग्जाम दिया है तो जल्दी से भर्ती बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अब जरा इसकी कट ऑफ और जिन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके बारे में बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि जितनी वैकेंसी थी उस वैकेंसी से तीन गुना ज्यादा अभ्यर्थी यहां पर पहली लिस्ट में पास किए गए हैं। ठीक है, यानी कि सत्रह हजार के करीब जो अभ्यर्थी हैं वह यहां पर अभी पास किए गए हैं, मेल फीमेल दोनों को मिलाकर। अब अगर बात की जाए जो मेल कैंडिडेट है यानी कि जो पुरुष कैंडिडेट हैं उनकी कट ऑफ के बारे में, तो देखिए यहां पर कट ऑफ देख सकते हो कि जनरल कट ऑफ एक सौ सत्ताईस दशमलव कुछ गया है यहां पर। ठीक है, ओबीसी का कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, एससी और एसटी का कट ऑफ देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर स्वतंत्रता सेनानी का जो है, ठीक है, उनका कट ऑफ देखने को मिलेगा। भूतपूर्व सैनिक का जो है वह कट ऑफ आपको यहाँ देखने को मिलेगा। होमगार्ड्स का कट ऑफ आपको यहाँ देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें फीमेल की, जैसा कि आपको पता है कि कट ऑफ इस बार जैसा कि बताया गया था बिल्कुल लगभग वैसा ही कट ऑफ गया है, ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं रहा है। अगर जनरल कैटेगरी की बात करें यहां पर फीमेल में तो लगभग एक सौ छियासठ दशमलव जीरो जीरो एक एक यहां पर कट ऑफ गया है। वहीं ओबीसी, एससी और एसटी का कट ऑफ देख सकते हैं। स्वतंत्रता सेनानी का भी आपको मिल जाएगा, भूतपूर्व सैनिक का भी आपको यहां पर कट ऑफ देखने को मिल जाएगा। अब देखिए पहली बार में इतना यहां पर कट ऑफ गया है और लगभग जितने यहां पर वैकेंसी थी लगभग सत्तावन हजार के करीब, उससे लगभग सॉरी सत्तावन सौ के करीब जो वैकेंसी थी उसमें लगभग तीन गुना यानी कि लगभग सत्रह हजार के करीब अभ्यर्थियों को पहली लिस्ट में पास किया गया है। जिनका जो फिजिकल है, तो फिजिकल का आप देख सकते हो कि 22 मार्च 2021 से जो इनकी शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी कि फिजिकल जो है वह शुरू होने वाला है। अब देखिए यह तो बात हो गई उन अभ्यर्थियों की जिनका सिलेक्शन हो गया है। अब जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको चिंता नहीं करना है। देखिए अगर आपको लगता है कि आपका जो कट ऑफ के अराउंड में आपका कुछ नंबर आ रहा है लेकिन अभी तक आपका लिस्ट में नाम नहीं आया है तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। हालांकि वो अभ्यर्थी बिल्कुल चिंता यहां पर छोड़ दे जिनका जो कट ऑफ गया है उसके अराउंड में 10, 15, 20 का यहां पर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। ठीक है, अगर जैसे यहां पर अगर फीमेल का कट ऑफ एक सौ छियासठ गया है और अगर किसी का डेढ़ सौ नंबर तक आ रहा है फीमेल में तो वो चिंता ना करे अभी। ठीक है, मैं आपको आगे पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। देखिए दोस्तों अभी क्या है, लगभग सत्तावन सौ के करीब वैकेंसी है, है ना। सत्रह हजार कैंडिडेट यहां पर पास किए गए हैं, यानी कि तीन गुना ज्यादा अभ्यर्थी पास करे गए हैं। अब देखिए होगा क्या कि अभी फिजिकल आपका होगा। देखिए मैं ये कोई वो बात नहीं बता रहा हूं कि हाँ आपका Second List आ ही जाएगा, ठीक है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, लेकिन मैं आपको पूरा क्लियर करता हूं पहले। देखिए अभी क्या है कि अभी आपका फिजिकल होगा।
अब फिजिकल में कितना अभ्यर्थी पास हो रहा है, कितना अभ्यर्थी फेल हो रहा है, ये डिपेंड करेगा आपकी Second List का, ठीक है। अगर यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा अभ्यर्थी फिजिकल देने के लिए नहीं पहुंचते हैं, ठीक है, या फिर फिजिकल में फेल हो जाती हैं, तो डेफिनेटली दोस्तों जो बची हुई वैकेंसी होगी उसको कंप्लीट कराने के लिए जितना वैकेंसी बचेगा, भर्ती बोर्ड एक बार फिर से दो या तीन या फिर चार हजार के करीब कैंडिडेट को दोबारा से बुला सकता है। तो अगर आपका थोड़ा सा कम नंबर भी आ रहा है तो आपको चिंता नहीं करना है। हो सकता है कि अगर दूसरा लिस्ट जारी किया जाए फिजिकल के बाद, सबसे पहले फिजिकल इन सभी का हो जाएगा आठ सत्रह हजार का, ठीक है, तो हो सकता है कि इनके बाद आपको मौका मिले यहाँ पर, ठीक है, और आपको Second List लगाकर भी बुलाया जा सकता है। तो आपको चिंता अभी नहीं करनी है। हालांकि अगर आपका बहुत कम नंबर आ रहा है कट ऑफ से तो फिर आपको उम्मीदें छोड़ देना है, क्योंकि इतना कैंडिडेट फिजिकल में बाहर नहीं होगा। लेकिन हो सकता है कि अगर इसके अराउंड में कट ऑफ के आपका नंबर आ रहा है तो आपको एक मौका मिल जाए, ठीक है, Second List इसका जारी किया जाए। हालांकि जैसा भी ताजा अपडेट होगा वह आपको एक दो दिन के अंदर मैं और क्लियर करूंगा। तो ऐसे ही सटीक जानकारी के लिए अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, ताकि हम आप सभी तक ऐसी ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पहुंचाते रहें समय पर। इसके अलावा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में जो घंटी का बटन आएगा उस पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। Thank you so much.